हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील है। iOS 17.6 का बेटा 4 ये एप्पल ने रिलीज कर दिया है। 17.6, 17.5.1 के बाद आने वाला अगला अपडेट है, तो अपडेट इंपॉर्टेंट है। अभी इस वाले बेटा के अंदर क्या कुछ नया है, क्या खास है, क्या चेंजेस है, वो एक एक करके चेकआउट करते हैं। वैसे ये बेटा 4 है, मतलब इसमें ज्यादा चेंजेस होंगे नहीं। बेटा 1 में सबसे ज्यादा चेंजेस होते हैं, उसके बाद उसको रिफाइन किया जाता है। लेकिन 17.6 में ओवरऑल एक बड़ा अपडेट रहने वाला है, एक मेजर अपडेट रहने वाला है, स्टेबल अपडेट रहने वाला है। तो वो कब आने वाला है, क्या आने वाला है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं अपडेट की साइज की, तो 425 या 426 MB के आसपास का अपडेट मुझे यहाँ पे देखने मिला है मेरे iPhone 15 प्लस के ऊपर। क्यों ये update size आया है? क्योंकि बेटा 3 से बेटा 4 पे गया हूँ। अगर आप स्टेबल से डायरेक्ट बेटा 4 पे जा रहे हो तो शायद ये update size नहीं बल्कि बड़ा update size आपको देखने मिलेगा। तो इस बात का ध्यान रखना, इससे परेशान नहीं होना, सिर्फ मेरा काम है आपको इन्फॉर्म करना। अपडेट से पहले 7.6 ही था मेरे इस वाले फोन में, क्योंकि बेटा 3 चल रहा था, 7.6 ही था। अवेलेबल फ्री स्पेस था 72.32 GB का, और यहाँ पे जो modem फर्मवेयर था वो था 1.70.02। अपडेट के पहले जो build number था उसके एंड में डी था। अब देखना है क्या build number निकल के आता है। तो अपडेट करने के बाद 7.6 ही है, अवेलेबल फ्री स्पेस 1 GB से घट गया है और modem फर्मवेयर के अंदर कोई भी चेंज नहीं आया है। यहाँ पे अगर हम बात करें build number की, तो यहाँ पे देखकर एक चीज मुझे खुशी हो रही है कि इसमें एंड में जो है ये है, यानी कि अगला जो अपडेट आएगा इसके अंदर बेटा वर्जन के अंदर वो रहेगा rc वर्जन, जिसके अंदर हमको स्टेबल वर्जन ही समझ लीजिए मिल जाता है और उसके बाद स्टेबल अपडेट आने के लिए ज्यादा टाइम हमको लगता नहीं है। तो अगर 17.5.1 से परेशान हो तो एक हफ्ते में शायद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। अब इस वाले अपडेट के अंदर क्या नया है, तो यहाँ पे जो 17.6 के अंदर नया है वही चीजें यहाँ पे आपको देखने मिलने वाली है। जैसे आप रिपेयर मोड से अपने iPhone को अभी फिलहाल नहीं निकाल पा रहे, रिपेयर मोड है लेकिन निकाल नहीं पा रहे, तो एक बग समझ लीजिए, वो वाटर इन चार्जिंग पोर्ट वाला एक मैसेज जो है वो आता है अगर चार्जिंग पोर्ट में वाटर है तो, और फिर उसको वो बोलता भी है कि ड्राई कर लो बिफोर चार्जिंग। तो ये भी एक मैसेज जो है ये कॉमन रहने वाला है 17.6 बेटा 4 के अंदर भी। और छोटे मोटे जो चेंजेस आए हैं टेक्स्ट के अंदर, यहाँ पे जैसे कुछ कुछ चीजें होती है उसका डिस्क्रिप्शन होता है, तो उसके अंदर जो छोटे मोटे चेंजेस आए हैं वो यहाँ पे आपको देखने मिलने वाले हैं। उसके अंदर मैं बहुत ज्यादा जाना नहीं चाहता क्योंकि उसका कोई मीनिंग नहीं है। बस यहाँ पे एप्पल जो एक्सप्लेनेशन देता है कोई भी एक सेटिंग के नीचे, उसमें छोटे मोटे चेंजेस है, वो अभी यहाँ पे बताकर कुछ फायदा नहीं है। फाइनल स्टेबल वर्जन में आपको बताने की कोशिश करूंगा। और इस वाले अपडेट के अंदर आपको ब्लूटूथ के अंदर भी इंप्रूवमेंट देखने मिलेगा, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी में जब आप दूसरे हेडफोन्स के साथ कनेक्ट करते हो अपने iPhone को। यहाँ पे कुछ बग फिक्सेस एप्पल ने किया है, जैसे स्टोरेज बग जो है कुछ लोगों के लिए फिक्स हुआ है। वैसे यहाँ पे मेरे इस पर्टिकुलर फोन में एक जीबी से अवेलेबल फ्री स्पेस घट गई है, तो यहाँ पे फिर से एक बार देख लेते हैं अबाउट में जाके, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक जीबी से अवेलेबल फ्री स्पेस घटी है, लेकिन ये बाद में वापस आ जाती है। I am sure about that. iPhone storage में भी चलते हैं, देखते हैं कोई यहाँ पे स्टोरेज बग है या नहीं। तो यहाँ पे नीचे चले जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं system data on the higher side तो है, दस जीबी के करीब है, जबकि iOS 18 में वन जीबी ही रहता है और मेरे जो प्राइमरी फोन के ऊपर भी वन जीबी रहता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा है और ये फ्लक्चुएटिंग रहता है, तो इतना फिक्र करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन ऑन the higher side है। ये मेरा काम है आपको बताने का। तो स्टोरेज बग बहुत लोगों के लिए एप्पल सॉल्व किया है, बहुत लोगों के लिए नहीं किया है, तो फाइनल वर्जन में भी वो चीज सॉल्व हो जाएगी। एयर ड्रॉप के अंदर इंप्रूवमेंट लेके आया है, एयर ड्रॉप से रिलेटेड कोई इशू था कुछ लोगों को, तो वो भी यहाँ पे एप्पल ने जो है फिक्स करने की कोशिश किया है इस वाले अपडेट के अंदर। और अलार्म बग भी बहुत लोगों का बोलना है कि वो जो है फिक्स हो गया है। अलार्म अगर आप सेट करते हो स्लीप शेड्यूल के साथ तो यहाँ पे आपका अलार्म प्रॉपरली अब बजेगा, लेकिन आप जरूर टेस्ट करना है इसको और एक ऑल्टरनेट अलार्म भी सेट करके रखना है। जैसे 7 बजे आपको उठना है तो 7:05 का 7:10 का भी अलार्म सेट करना, वरना ये नहीं बजा तो वो बजेगा एटलीस्ट, और फिर आप अपनी ऑफिस या स्कूल मिस नहीं करेंगे। स्टोरेज के बारे में तो मैं आपको बता चुका हूँ, अब network के बारे में आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे network रिलेटेड कोई भी इशू जो है मुझे इस वाले अपडेट के अंदर नहीं आ रहा है और यहाँ पे सारी चीजें प्रॉपर्ली काम करी है। मोडेम फर्मवेयर जो है वो अब शायद सेम ही रहेगा आरसी वर्जन के लिए, या हो सकता है चेंज भी हो जाए, लेकिन ऐसा लगता है कि अब सेम रहेगा और फाइनल वर्जन में भी आपको सेम मोडेम फर्मवेयर देखने मिलने वाला है, लेकिन ये मोडेम फर्मवेयर अलग रहेगा iOS 17.5.1 से, तो इस बात का ध्यान रखना। 17.5.1 में कुछ आपको अगर network रिलेटेड इशू है तो यहाँ पे इस वाले अपडेट में सॉल्व होंगे। Battery की बात करें दोस्तों तो Battery में चलते हैं, Battery हेल्थ में चलते हैं। यहाँ पे 100% कैपेसिटी है क्योंकि फोन जो है ज्यादा यूज नहीं होता ये, लेकिन एक साल हो गया आपके फोन को लिए और अगर Battery हेल्थ गिरी है आपकी तो इट इज कंप्लीटली नॉर्मल। लेकिन कोशिश कीजिए कि चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन को 80% पे सेट करके रखना, इसमें आपको बेस्ट Battery हेल्थ निकाल के देगा। बाकी ये वाला फोन जो है क्योंकि मेरा प्राइमरी फोन नहीं है, ये बस बच्चे इस्तेमाल करते हैं गेम खेलने के लिए, तो यहाँ पे इसके अंदर मैं Battery लाइफ आपको बता नहीं पाऊंगा, लेकिन स्टेबल वर्जन आने के बाद स्टेबल वर्जन को टेस्ट करके आपको Battery लाइफ जरूर बताऊंगा। बाकी यहाँ पे Battery लाइफ 17 की, iOS 17 की बहुत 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 बेटर है when compare to iOS 18। अब performance की ओवरऑल बात करें दोस्तों तो ये सब अच्छा ही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई ऐप क्रैशिंग वगैरह आपको देखने नहीं मिलने वाली, क्योंकि ये जो अपडेट है ये स्टेबल अपडेट ही समझ लीजिए। 17 के अंदर बेटा अपडेट भी जो है स्टेबल ही होता है। बाकी यहाँ पे गीकबेंच के बेंचमार्क्स देखते हैं, एप्पल ने यहाँ पे कुछ कम तो नहीं कर दिया है। तो पिछला स्कोर जो सीपीयू का था, सिंगल कोर था 2550, मल्टी कोर स्कोर था 6377, तो अब का स्कोर देख लेते हैं तो 2602 और 6426, तो यहाँ पे slightly on the higher side ही है। और पहले के अगर स्कोर्स देखें तो उसमें भी यहाँ पे 66 तक गया था, बाकी 64 वाला जो है 6400 वाला ये एक एवरेज स्कोर है जो कि यहाँ पे अभी हमको देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे इसके अंदर कोई टेंशन नहीं है, जिससे iOS 18 में हमको देखने मिल रहा था कि मल्टी कोर स्कोर बहुत ज्यादा कम हो गया, इसमें वैसा नहीं है। और जीपीयू का स्कोर भी देख लेते हैं, तो जीपीयू बेंचमार्क में चलते हैं, हिस्ट्री में चलते हैं, और पिछला स्कोर था 23,047 और आज का है 22,930। तो यहाँ पे भी कुछ जो है ज्यादा कम नहीं हुआ है, 22,000 की जो रेंज है ये अगेन एवरेज है, 22,000 का एंड और 23,000 की बिगिनिंग, ये जो है रेंज है इसका। और इसमें जो है आपको प्रॉपर गेमिंग performance भी देखने मिलेगा, कोई इशू नहीं आएगा। नेक्स्ट वीक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसका rc वर्जन जो है वो आ जाए, और उसके बाद के नेक्स्ट वीक में यहाँ पे जो है मंथ एंड में आपको iOS 17.6 का पब्लिक स्टेबल वर्जन जो है वो देखने मिल सकता है। तो यहाँ पे इसी मंथ के अंदर सब रैप अप हो जाएगा मोस्ट प्रॉब्ली iOS 17.6। क्या आपको iOS 17.6 Beta 4 के ऊपर अपडेट करना चाहिए? अगर आप iOS 18 पे हो तो कोई जरूरत नहीं इस पे जाने की। अगर आप iOS 17.5.1 पे हो तब भी कोई जरूरत नहीं, क्योंकि स्टेबल वर्जन जो है हफ्ते दो हफ्ते में आपको देखने मिलने वाला है। बाकी अगर आप बेटा 3, बेटा 2, बेटा 1 पे हो इसी के तो अपडेट कर लीजिए। यही थी कहानी दोस्तों iOS 17.6 Beta 4 की। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.